नारियल के जन्म की कहाने वह अपने जीवन में कम से कम एक बार स्वर्ग लोग के संद्रे को देखना चाहते थे इधर दूसरी तरफ रिशी विश्वामित्र अपने तपस्या के लिए घर से बाहर निकले चलते चलते वह अपनी कुटिया से काफी आगे चले गए काफी समय बीट गया लेकिन वह नहीं लोटे इस कारण उनका परिवार भूख और प्यास से तड़प रहा था राजा सत्यव्रत को जब यह पता चला तो उन्होंने रिशी विश्वामित्र के परिवार के पालन पोशन की जिम्मेदारी ले ली कुछ समय बाद जब मुनिवर लोटे तो वे अपने परिवार को कुशल देख काफी प्रसन हुए उन्होंने पूछा कि उनकी अनुक स्थिती में किसनी उनकी देखभाल की इस पर रिशी की परिवार वारों ने बताया कि राजा ने उनके पालन पोशन की जिम्मेदारी उठाई थी यह सुनकर रिशी विश्वामित्र तुरंत राज महल पहुंचे और राजा से मुलाकात की वहाँ पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले महाराज को धन्यवाद कहा इस पर राजा ने रिशी को अपनी इच्छा पूरन होने का आशिरवाद मांगा राजा की बात सुनकर रिशी विश्वामित्र ने कहा कि बोलिए महाराज आपको क्या वर्दान चाहिए तब महाराज ने कहा कि हेमनी मुझे एक बार स्वर्ग लोग के दर्शन करने हैं क्रिपै करके मुझे वहाँ जाने का वर्दान दे राजा की प्रातना सुनकर रिशी विश्वामित्र ने एक ऐसा रास्ता बनाया जो स्वर्ग लोग की ओर जाता था यह देख राजा सत्यवर्द बहुत खुश हुए वह तुरंत उस रास्ते पर चल पड़े और स्वर्ग लोग पहुँच गई यहाँ पहुचते ही इंजर देव ने उन्हें नीचे धक्का दे दिया जिसके कारण वो सीधे धर्ते पर जा किरे राजा सत्यवर्द ने तुरंत सारे घटना रिशी विश्वामित्र को बताई राजा की बात सुनकर रिशी विश्वामित्र कुस्से से आगब भूला हो उठी उन्होंने तुरंत सभी देवताओं से इस बारे में बात की और इस समस्या का हल निकाला जिसके बाद राजा के लिए एक निया स्वर्ग लोग बनाया गया नए स्वर्ग लोग को प्रिथवी और देवताओं के स्वर्ग लोग के बीचो बीच सापित किया गया ताके किसी को प्रेशानी ना हो नए स्वर्ग लोग के राजा सत्य व्रग तो बहुत खुश हुए लेकिन विश्वा मित्र को एक चिंता लगातार सता रही थी उन्हें डर था कि नए स्वर्ग लोग कहीं जोरदर हवा के कारण गिरना पड़े अगर ऐसा होगा तो राजा सत्य व्रग दोबारा से धर्टे पर जागे रेंगे काफी सोच विशार के बाद रिशी विश्वा मित्र को एक उपाय सुझा और उन्होंने नए स्वर्ग लोग के नीचे एक बहुत लंबा खंबा लगा दिया ताके उसे सहारा मिल सके ऐसे मान्यता है कि नए स्वर्ग लोग के नीचे लगाया गया खंबा एक विशार पेड के तने के रूप में बदल गया यही नहीं कुछ समय पश्चाथ जब राजा सत्य व्रग की मिलत्यों हुई तो उनका सिर एक फल में तबदेल हो गया तब ही से इस खंबे को नारिल का पेड कहा जाने लगा जबके राजा का सिर नारिल की रूप में जाना गया यही कार्ण है कि नारिल का पेड इतना लंबा होता है अगर सच्चे मन से किसी की मदद करें तो हमारी हर ख्वाहिष कुरी हो सकती है